और अगर आप हमारे चनल पे नए हैं या फिर वेल आइकन ने प्रस किया है तो जरूर कर दें ताकि आपको नए वीडियो की सूचना प्राप्त होती रहे यहाँ पर मिस्टर योगेश लालमे साहब ने पूछाए कि सर प्लीज मेक वीडियो और अदानी ग्रीन इनर्जी शेयर्स इसका मतलब आप निवेशित हैं या फिर लेने की सोच रहे होंगे या हो सकता है इस स्टॉक में आपको रुची हो तो जरूरी इस स्टॉक या कंपनी के बारे मैंने अभी तक वीडियो नहीं बना है तो मैं प्राइर्टी वाइज मैं लोगों के जो स्टॉक के रेकुमेंडेशन मुझे आती है कि इस पर बनाया जाए इस पर बनाया जाए तो मेरा पूरा प्रयास रहता है कि वन बाई वन करके मैं लेता रहूं आप लोग की कॉल्स और उस पर वीडियो बनाता रहूं जो भी डेटा मैं जहां से देख सकूँ वेबसाइट में जो पढ़ सकूँ जो इन्फरमेशन जहां से मिल सके क्योंकि होता क्या है कि बहुत सा डॉक्सन जो डिवलर हम लोग की आँखों के सामने नजर में रहते हैं जिन पर बहुत ज्यादा वॉल्म ट्रेडड होते हैं या फिर बहुत निवेशुकों की पसंद है लेकिन लिस्टेड हैं कम से कम 4,000 ज्यादा कमपनियां लिस्टेड हैं हर साल कितनी साइक्रोग कमपनियां लिस्ट होती हैं तो उस वज़े से सारी कमपनियों के बारे में तो मुझे पूरा नॉलेज हो नहीं सकता कोशिश रहती है कि मैक्समिम जो भी अच्छी कमपनियां उन पे तो आज हम बनाएंगे आदा वीडियो जो बनाऊंगा वादानी ग्रीन एनर्जी पे और ठीक योगेश जी आप को मैं बता दूं कि ग्रीन एनर्जी यह है एक जो सोलर से या फिर आपको टर्बाइन से जो प्राप्त होती है बिना किसी पॉलूशन के बिना किसी भी होता है तो और खर्चा भी होता हमारे जो मिनरल समन पर बहुत जादा खापत होती है तो इस वज़े से ग्रीन एनर्जी जो है इनका एक सेग्मेंट है अदामे ग्रूप का तो इसके हम कुछ फंडामेंटर्स देखेंगे लेकिन मैं एक और डिस्क्लेमर देना चाहूँ कोई भी स्टॉक खरीदने या बेशने से पहले आप अपने फनेंशल एडवाजर ज़रूर मशुरा करें मेरा काम सिर्फ इंफर्मेशन देना और मैं बता दू कि इनर्जी की जो कंपनिया है जो भी लिस्टे चाहिए सुसलाओन एनर्जी हो चाहिए ग्लोबल हो चाहिए को फली फूली ये कंपनिया और लोगों को अच्छा-कासा रिटर्ण भी मनाया लेकिन जुनों ने हाई लेवल पे लेकर रखा था आज वो लागातार गिरावट पे हां दस सालों से बहुत जादा उन पर कर्जा है रियल स्टेट पर बहुत जादा फ्रॉड हुआ है तो इस वज़े से जो है थोड़ा सा इन कंपनियों को हम अवाइट करते हैं लेकिन चलिए अधानी ग्रीन एनर्जी के बारे में पहले देख ले कि क्या अभी फिलाल जो जून 18 में लिस्टेड हुई थी एक साल भी नहीं हुए है अभी अधानी इंटर्पाइजेस से सेप्रेट हो इसलिए 2019 पर तो नेटस जहां इनकी दिसंबर 18 में थी 456 क्रोड की में 680 क्रोड की जो की करीब करीब 49-50 परसंड के आसपास आप मानके चलिए बढ़ात है ग्रोथ है और वहीं पर हम कॉंसोलिडेटेड नेट प्रॉफिट में जाते हैं तो देखी यहां पर दिसंबर 18 में 117 क्रोड की नेगटिव में लॉस था इनका और मार्च 19 में यह लॉस कम हुआ है सॉरी 93 क्रोड का लॉस रह रह रहा लेकिन फिर भी है तो लॉस ही लॉस तो लॉस ही है और यहां पर देखे 20.34 परसंड की यहां पर लॉस कम दिखा रहा तो यह हम इसको डाउनसाइड ही मान जिनकी तो जहां दिसंबर अठर में 27 परसंड 87.45 परसंड के थी वहीं हो गई 65.66 परसंड की यहां पर 21 परसंड की नेगटिव करीब आसपास 21 परसंड के आसपास डाउनसाइड है तो रिजल्स इनके बहुत बहतरी नहीं है और हम शेर होल्डिंग पैटर्स में अगर हम च 37 परसंड से ज्यादा के शेर से नहीं गिरिवी रखे हुए है जो कि यह एक अच्छी बात नहीं है मतलब किसी कंपनी के लिए उसके अगर कोई गिरिवी रखे पैसे वैसे उठा रखे है तो यह परकार का लोन है और करजा है बर्डन है शेर गिरिवी रखे फाई-आई-आ अब इसले साल तो इन्होंने पे नहीं किया डिवीडेंट ही हो सकता है इस साल संभावना है या हो सकता है कि अभी जब तक प्रॉफिट में नहीं आ जाते जबर्दसतब तक डिवीडेंट ना पे करें या हो सकता है पे ही ना करे कुछ कंपनियां होती है डिवीडेंट नही देख लेते हैं अधानी Green Energy Limited 43 BSC पे 20 में को 3 बज़ के 22 मिनट हैं और मैं एक बात बता दूँ कि आज कुछ exit polls के results कल ही आ गए थे कल शाम से तो उसका नतीज़ा यह रहा कि Sensex जो है 1435 वरतमान समय जो हो रहा है अभी 3 बज़ के 23 मिनट पे 1429 अप है उपर है मतलब सिर्फ और निफ्टी है 422 अंक उपर है तो इस वज़े से पूरे मार्केट में जितने भी तो मेरे ख्याल से लिस्टिंग के समय इसका भावर आओगा 30 रुपए और जब 85 पैसे close time और लो बनाया थे इसने 27 का लेकिन हाई बनाया यहां पर एक दो महिने के अंदर सब्तर का और लगातार गिरावट के साथ यहां पर अभी आज 43 पे आज आज ट्रेट कर रहा है और 92 परसेंट लोग कह रहे हैं जरूर इंवेस्ट करें खरीदें तू यह रहा आज का स्टॉक और पी बगेरा भी इस्टेंड अलोन पर भी दिए हां चलिए हम बुक वैल्लीव 13.80 की डिलिवरेबल एफ़ेपे 3.27 के आसपस फेस बल्ली अभी भी दो की है प्राइस टुबू का 3.12 की दोस्तों मैं आपको बता दू कि इस सेक्टर में इनर्जी सेक्टर में पावर सेक्टर में या फिर इस पटिकुलर स्टॉक में जनरली वो लोग क्योंकि बहुत ही वोलाट से वो लगातार बेरिश है नॉट पुलिश जैसे 2016 के बाद 17 में जो बुलिश थी एक तरफ़ाई मार्केट कोई भी पैसा डालो किसी भी स्टॉक में डालो कमाई हो ही जाती थी इतना नुकसान नहीं होता था तो इस वजए से अभी फिलाल पावर सेक्टर में खास कर ऐसे स स्टॉक्स में मुझे लगता ट्रेडर्स ही ज्यादा एक्टिव रहते हैं जो हां मैं अभी आपको केंडल वगरा मैं इसलिए नहीं दिखा रहा है क्योंकि पर्टिकुलर में जो केंडल प्लेयर्स होते हैं और या फिर चाक वगरा देखके वो क्या होते हैं कि उनके अपना होमवर्क होता है किसी स्टॉक को उनोंने बहुत जबरदस्त उस पर नजर बना रखी है दो तीनी स्टॉक्स पर यह मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि मैं ऐसे कई लोगों को जानता भी हूँ जो प्रॉपर अपनी स्टॉडी करते हैं एक दो स्टॉक पर नजर बना कर रख रखती चाहें आप भी अगर इस ऐसे करते हों तो आप जरूर महसूस करते होंगे लेकिन हमारा जो चैनल है जो मैं कॉल देता हूं वो लॉंग टर्ब के परपस से देता हूं जिसमें आपको लंबे समय में किसी प्रकार का रिस्क नहों और अच्छा मुनाफ़ा प्राप्त हो तो जहां रिटर्ण की बाद है तो रिटर्ण में मैं दिखा देता हूं इस स्टॉक की लेकिन मैं लंबे समय के लिए इसमें बुलिश नहीं हो कि आगे भी आपको कमाती रहे कि देखे जिन्होंने ये टेल डेट यानि जनवरी से पैसे लगा रखे उनको 2.8-6% का रिट लेकिन जिन्होंने आज मतलब आज मार्केट अफ़ा खरीब करीब इनको 15-15% का रिटर्न उनको मिल रहा है क्योंकि आज सबरतस्त सेंसेक्स भी भागा है और सारे स्टॉक्स भाग रहे हैं तो यहीं पर अपना वीडियो वाइंड आप करना चाहूंगा आशा है कि आपको ज़रूरी हो पसंद आया होगा और मैं इस पर अभी कोई भी राय अपनी नहीं दे रहा हूं कि इसमें क्या करना चाहिए आपको लंबे समय के निवेश्रों को मैं बिल्कुल भी राय अभी नहीं दे रहा हूं और यूंकि अभी इनकी रेजल्स जो फैनेशल ट्रेंड वा नेगटिव में है और जब तक बहत्री नहीं हो जाते तब तक नहीं कह सकता वैसे ही मैं इनर्जी सेक्टर में या पावर सेक्टर में बहुत सदा बुलिश नहीं हूं अभी फिलाल इस वक्त पर हालां कि जो गवर्मेंट भी सपोर्ट कर रही है और एकस्पैंशन कर रही है ग्रीन एनर्जी क्लीन एनर्जी पर तो हो सकता भविश में आने वाले समय में अच्छा करे रहे है इस टॉक बर लंबे समय के लिए भी थोड़ा सा देखना पड़ेगे वेट और वाच थैं